सो फैमिली कैसे हैं आप लोग? कमेंट करके मुझे बताइएगा ज़रूर। तो आज मैं 50 प्लस वाले के लिए बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट देने वाला एक पैक लेकर के आई हूँ, जो आपको ब्यूटीफुल स्किन तो देगा ही देगा और झुर्रियाँ जो आ गई है उसे बिल्कुल ख़त्म करेगा। और बहुत ही अमेजिंग इसका रिजल्ट है दोस्तों, क्योंकि मैं इसे लगाने के बाद मैं इतना खुश हूँ कि मैं बता ही नहीं पा रही हूँ। क्या है ये? तो चलिए इसे बनाते हैं। सबसे पहले आपको मेथी लेना है। मेथी आपके घर में रहता ही है, सबके घर में रहता है। हम लोग सब्जी में इसे यूज करते हैं, मसाले में इसे यूज करते हैं। तो मेथी ले लीजिए। मेथी हमारी स्किन को टाइट करने में, ब्राइट करने में, चमक लाने में बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट देता है। और इसे क्या करना है, आपको पानी में एक या दो घंटे के लिए सोक करके छोड़ दीजिए। और जब ये फूल जाए उसके बाद आप इसे गुलाब जल या दूध दोनों में से एक चीज़ लेना है और उसमें मिला करके पीस लेना है, अच्छा सा पेस्ट बना लेना है। उसके बाद आपको क्या लेना है, बनाना लेना है। बनाना इसलिए मैं बोल रही हूँ यहाँ पे, आप यहाँ पे आलू भी ले सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास पका हुआ जो गल गया है, जो घर में कोई नहीं खा रहा है, उसे बिल्कुल भी मत फेंकिए और वही वही बनाना यहाँ पे यूज करना है। और इस छिलके को भी मत फेंकिए, इसमें आप कुछ भी जैसे नींबू आप डाल सकते हैं, मधु आप डाल सकते हैं, या जो भी आपको अच्छा लगे सूट करता हो, एलोवेरा जेल डाल सकते हैं और अपने चेहरे, अपने बॉडी पे इसे लगाइए। इससे भी आपके बॉडी, आपकी स्किन बहुत ही ब्राइट होगी और बहुत ही सुंदर बनेगा। और बनाना तो जानते ही हैं हमारे स्किन के लिए कितना अच्छा होता है। तो बनाना को मसल के इस तरीके से मैश कीजिएगा तो अच्छा सा ये पेस्ट बन जाएगा, क्योंकि बनाना बहुत ज़्यादा पका हुआ है इसलिए मैं इसे यूज कर रही हूँ। और इसका जो रिजल्ट देता है ये बहुत ही अच्छा देता है और स्किन पे बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब भी करता है, लगता भी है। उसके बाद मैं इसमें एक मधु डालूंगी। मधु हमारे स्किन को ब्राइट करता है, चमक लाता है, जो दाग धब्बे हैं उन सबको भी दूर करता है। और मधु हमारी स्किन के लिए अच्छा होता है, बहुत अच्छा होता है, सब लोग जानते हैं। तो इसलिए आप मधु इसमें एक चम्मच डालिए। उसके बाद मेथी जो मैं पीस करके पेस्ट बना करके रखी हुई हूँ उसे मैं दो चम्मच इसमें मिलाऊंगी। और इस तरीके से आपको सबको अच्छे से मिला लेना है, क्योंकि बनाना और मेथी दोनों को मिलाना थोड़ा मुश्किल होता है। तो आप अच्छे से ऐसे मिलाइए जिससे कि पूरे अच्छे से ये पैक रेडी हो जाए। उसके बाद आप अपने चेहरे को अच्छे से धो लीजिए, पोंछ लीजिए और इस पैक को अपने चेहरे पे, पूरे चेहरे पे लगा करके थोड़ा देर आप रेस्ट कीजिए, पंद्रह मिनट रेस्ट कीजिए। उसके बाद आप हल्के हाथ में पानी लीजिए और उसे रगड़ के साफ़ कीजिए और उसके बाद धो लीजिए। कोई भी आप मॉइस्चराइज़र यूज कीजिए। उसके बाद देखिए रिजल्ट आप लोगों को भी पसंद आएगा तो कमेंट कीजिएगा। Thank.